आज के समय में गेंडे की 5 प्रजातियां जीवित हैं, जिनमें से 2 प्रजातियां अफ्रीका में पाई जाती हैं तथा 3 प्रजातियां एशिया में पाई जाती हैं। सुमात्रन नाम का गेंडा सबसे छोटा गेंडा है, जिसका वजन करीब 800 किलोग्राम है। वहीं एक सींग वाला भारतीय गेंडा सभी प्रजाति में से सबसे बड़ा है, जिसका वजन करीब 3 टन है और ऊंचाई 6 फीट तक है। भारत में पाए जाने वाले गेंडे में ज्यादातर आसाम के काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। हालांकि यह पश्चिम बंगाल और हिमालय की निचली पहाड़ी पर भी पाए जाते हैं। भारत के अलावा एशियाई गेंडे बर्मा, नेपाल, पाकिस्तान और चीन के कुछ हिस्सों में पाए जाते हैं। जन्म के बाद गेंडे के बछड़े 3 साल तक अपनी मां के साथ ही रहते हैं। गेंडे के कदावर शरीर के कारण लगभग कोई भी शिकारी जानवर इनका शिकार नहीं करता है, पर इंसान गेंडे का सबसे बड़ा दुश्मन है, जो कि उसके सींग के लिए इसका शिकार करते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में इसके सींग की कीमत बहुत ही अधिक है। गेंडे शाकाहारी जानवर हैं जो घास और पत्ते खाकर अपना गुजारा करते हैं। गेंडे की 5 प्रजातियों में से भारतीय गेंडे और जावन गेंडे के एक सींग होता है, जबकि अन्य तीनों प्रजातियों के 2 सींग होते हैं। इसका शरीर बहुत विशाल होने के बावजूद भी यह लगभग 55 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से भाग सकते हैं। इसकी आंखें बहुत ही कमजोर होती हैं और वो कुछ भी तब तक नहीं देख सकता जब तक कि वो चीज इसके सामने, मतलब कि बहुत ही पास में ना आ जाए। इसका सींग यदि एक बार टूट जाता है तो वह दोबारा उगाता है। इसका सबसे अच्छा दोस्त ऑक्सपेयर नामक पक्षी है, पीठ पर मौजूद कीड़े मकोड़ों को खा जाता है। गेंडों के समूह को अंग्रेजी में क्रेश कहा जाता है। नर गेंडे को बुल और मादा को काऊ कहा जाता है, जबकि उनके बच्चे को काल्फ कहते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि 50% नर गेंडे और 30% मादा गेंडे की मौत आपस में लड़ाई करने की वजह से हो जाती है। पृथ्वी पर मौजूद सभी जानवरों में सिर्फ गेंडा ही एकमात्र ऐसा जीव है जो आग से नहीं डरता, बल्कि इसके सामने चला जाता है। गेंडों को भी हम इंसानों की तरह हर रोज 8 घंटे की नींद आवश्यक होती है। यह बैठे बैठे और खड़े खड़े भी सो सकते हैं। यदि इंसानों द्वारा इसका शिकार न किया जाए तो गेंडों का औसतन जीवन काल 40 से 50 साल होता है। यह हाथी के बाद धरती पर मौजूद दूसरा सबसे बड़ा स्तनधारी जीव है।